आज हम बात करने वाले हैं North East की। North East एक ऐसी जगह जहां पर आए दिन सीमा विवाद होता था, उग्रवाद का इतना कब्जा था कि लोग और आम जनता शांति से नहीं जी पाते थे। 2014 के पहले से जो है वहां पर किस प्रकार से उग्रवाद का जन्म हुआ, 2014 के पहले वहां पर किस प्रकार की अशांति थी, लोग खुली सांस नहीं ले पाते थे, ये सबको पता है और किसी से छुपा नहीं कि 2014 के पहले वहां पर North East, त्रिपुरा, आसाम के क्षेत्रों में जिस प्रकार से मगजमारी थी, माओवाद का, उग्रवाद का जन्म था और लोग खुली सांस में सांस नहीं ले पा रहे थे, वो किसी से छुपा नहीं है। लेकिन इसके बाद साल 2014 में जब एनडीए की सरकार बनती है तो तमाम शांतिपूर्वक समझौते होते हैं और 2014 और 24 के बीच में इस 10 सालों में सब कुछ बदलता है। North East के लोगों तक जहां पर मूलभूत सेवाएं उग्रवाद के कारण नहीं पहुंच पाती थी, वहां पर Amit Shah की रणनीति और Modi जी की विचारधारा और सोच ने North East को वो सब कुछ दिया जो पूरे देश में आम जनता को मिलता है। आज हम आपको कुछ टॉपिक बताएंगे 2014 और 2024 के बीच में Amit Shah और Modi की जोड़ी ने किस प्रकार से एनडीए गठबंधन के बाद पूर्ण बहुमत की सरकार ने सब कुछ परिवर्तित करने का काम किया। आपको पता है कि North East जहां पर आ, सीमा को सीमा समझौता नहीं होता था और सीमा को लेकर विवाद होता था दो राज्यों के बीच में। North East एक ऐसी जगह जहां पर उग्रवाद और माओवाद इतने खतरनाक भयावह रूप से हो गए थे कि दिन दिहाड़े आम आदमी को निकलना भी दूभर हो गया था। लेकिन जब 2014 और 24 के बीच में भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए की सरकार बनी केंद्र में, इसके बाद फिर इन 10 सालों में वहां पर सब कुछ बदला। आज वहां पर सुख से लोग रह रहे हैं, चैन से वक्त बिता रहे हैं और इसके बाद खुली हवा में सांस ले रहे हैं। ना वहां पर उग्रवाद का चिंता है, ना माओवाद का चिंता है। 2014 के पहले की बात आप सबको पता है, लेकिन आज हम आपके सामने कुछ ऐसा आंकड़ा रखने वाले हैं जिसको सुनने के बाद आप भी ये सोचेंगे कि सच में 2014 और 2024 में जो है केंद्र सरकार ने पूरी तरीके से North East के क्षेत्र में काम करने का काम किया है। सशस्त्र बल विशेष अधिनियम लाया गया और इसके बाद जो है असाधारण असाधारण शक्ति प्रदान दे करके सशस्त्र बल को पूरी तरीके से मजबूत किया गया। विभिन्न प्रकार के कानून बनाए गए जिसमें अलगाववाद की जो बू आती थी उनको दूर रखा गया और इससे जो है पूर्वोत्तर के राज्य जो हैं वो काफी मजबूत हुए, काफी सुरक्षागत हुए, क्योंकि यहां पर जो संकेतक दिए गए थे कि भैया हम पूरी तरीके से North East को जो है विकसित करेंगे, वो पूरा काम जिस प्रकार के संकेतक निशान दिए गए थे, इस प्रकार का कानून लाकर और सशस्त्र बल को जो है पूरी तरीके से आत्मनिर्भर बनाकर पूरी तरीके से North East की दशा दिशा भाग्य बदलने का प्रयास किया गया। 2015 में त्रिपुरा से, 2018 में मेघालय से और फिर पूरी तरीके से वापस ले लिया गया। नागालैंड के 15 जिलों में, मणिपुर के प्रमुख क्षेत्रों में भी इनको निरस्त कर दिया गया। पिछले चार वर्षों में असम और अरुणाचल प्रदेश में जिस प्रकार की तरक्की हुई है उसका आप अनुमान लगा सकते हैं कि अरुणाचल प्रदेश और इसके बाद मेघालय जो है वो पूरी तरीके से बदला है, उसमें किसी और का रीजन नहीं बल्कि Modi जी की विचारधारा, इच्छा शक्ति और इसके बाद Amit Shah जी का बढ़िया रणनीति। उनको ऐसे ही राजनीति का चाणक्य नहीं कहा जाता है और यही कारण है कि उनकी रणनीतियां जो है राजनीति को परिपक्व बनाती हैं और यही कारण है कि जो North East के क्षेत्र हैं उनमें, North East के राज्यों में 2014 और 2024 के बीच में गजब का जो है विकास देखने को मिला। सीमा समझौता हुआ, सशस्त्र बल का समझौता हुआ और इसके बाद राष्ट्रीय सुरक्षा में बहुत सारे ऐसे कानून परिवर्तित किए गए जो North East के राज्यों के लिए वरदान साबित हुए, रामबाण साबित हुए। इसके बाद इन 10 सालों के बीच में जिस प्रकार की काम हुई, अगर मैं उसकी तुलना करवाने लग जाऊंगा तो आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। पूर्व पूर्ववर्ती कांग्रेस शासन द्वारा जो काम किए गए थे वो बिल्कुल काम बेकार थे, लेकिन जब से Modi सरकार की आई और इसके बाद Modi सरकार के विजन के अन्य नेताओं ने मिलकर काम किया, पूरी तरीके से ईशान कोण के यानी North East की सब कुछ हालात बदले। 2019 और 23 के दौरान 11 शांति समझौते हुए। ये बहुत बड़ा विषय है कि 2019 और 23 के बीच में 11 शांति समझौतों पर हस्ताक्षर किया गया और जो राज्यों के बीच में विवाद होता था उन राज्यों के बीच के सीमा विवाद को सुलझाया गया। इसके बाद 2019 और 23 के बीच जो है लगभग एक से अधिक शांति संधि पर हस्ताक्षर किए गए, मतलब शांति संधि पर। इसके उपरांत ब्रू रोड समझौता, बुरियांग समझौता, इसके बाद कार्बी आंगलोंग समझौता, इसके बाद उल्फा समझौता, फिर असम मेघालय अंतर्राज्यीय जो सीमा विवाद था उसका समझौता किया गया और ये केंद्र सरकार के लिए बड़ी उपलब्धि थी। मैंने आपको बताया कि 2019 और 23 के बीच में 11 शांति समझौते हुए, जिसमें कार्बी आंगलोंग समझौता, उल्फा समझौता, इसके बाद जो है असम मेघालय अंतर्राज्यीय समझौता। सोचिए कि देश हमारा एक था लेकिन राज्य के बीच में सीमा को लेकर जो है कई बार झगड़े होते थे, जिसको सुलझाया गया केंद्र सरकार के और राज्य सरकार के अन्य तमाम नेताओं के बीच एक बैठक करके, और इसका पूरा क्रेडिट Amit Shah और इसके बाद नरेंद्र Modi जी को जाता है, क्योंकि जो सीमा समझौतों की वजह से लड़ाई होती थी दो राज्यों के पुलिस बल के बीच में, वो पूरी तरीके से थम गया। फिर अंत में हम बात करेंगे Modi सरकार के अशांत क्षेत्रों में जहां अशांति थी वहां पर Modi सरकार ने पूरी तरीके से शांति लाने का प्रयास किया, योजनाबद्ध तरीके से कदम उठाए और यही कारण है कि आज पूर्वोत्तर के जो है जो जिले हैं वहां पर और जो राज्य हैं वहां पर North East के, वहां पर गजब का डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। इसके बाद जो उपेक्षित गरीब असहाय पीड़ित किसान थे, जिन तक सरकार की उम्मीदें और सरकार की योजनाएं नहीं पहुंच पाती थी, उनके बीच में चिंताओं का, समुदायों का तमाम प्रकार का विवेचना रखा गया और उन विवेचनाओं के बीच में जो है एक शांति लाने का प्रयास किया गया और केंद्र सरकार द्वारा जारी रणनीति जो है वो सीधे North East के लोगों तक पहुंची और यही कारण है कि आज North East का डेवलपमेंट दुगनी गति से होता है। शांति समझौता हुआ, तमाम लोगों के बीच में, आम गरीब जनता के बीच में समन्वय बनाया गया, पार्टियों को जोड़ा गया और पार्टियां जो है अपने लोगों के बीच जाकर जो है समन्वय बढ़ाई, भाषा को लेकर वहां पर ध्यान दिया गया, इसके बाद विकास को लेकर ध्यान दिया गया, शांति समझौते किए गए, संधि समझौते किए गए, अंतरराज्यीय सीमा विवाद को सुलझाया गया और ये सब उपलब्धि जो है 2014 और 24 के बीच में जो है हुई है। आज मैं इस वीडियो को बनाकर आपको इसलिए जानकारी दे रहा हूं क्योंकि चुनाव है और चुनाव में जो है किसने 2014 के पहले क्या काम किया था और 2014 और 24 के बीच में किसने क्या काम किया है वो मैं बताने का प्रयास कर रहा था। 2014 और 24 के बीच में North East जितना संपन्न हुआ उतना आज़ादी के 60 साल पहले तक North East संपन्न नहीं था। और उसमें कहीं ना कहीं अगर आज North East का संपन्नता का कारण है तो वो अमित शाह जी की सफल रणनीति और Modi जी का जो है विकासी दृष्टिकोण, ये है उनका सफल विजन। और ये कारण है कि नॉर्थ North East जो है वो पूरी तरीके से अपने आप में जो उनके राज्य हैं वो अब परिपक्व हो गए हैं, वो आत्मनिर्भर हो गए हैं और बहुत सारे लोगों को वहां पर रोजगार मिल रहा है। सबसे बड़ा बात यह है कि उग्रवाद खत्म हुआ। सबसे बड़ा बात यह है कि सीमा समझौतों को जो लेकर लड़ाई होती थी उन समझौतों के बीच में पूरी तरीके से रोक लगी है। बाकी आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।